अगर आप शारीरिक कमजोरी से जूज रहे हैं तो ये वीडियो आपके काम का है काम करते होकते जल्दी ठक जाना या फिर छोट छोटी बातों पर तनाम ले लेना ये सभी कमजोरी के लक्षन हैं ऐसे ही मिहां आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दूद और खजूर का एकसा स की काटागरी में शामिल है ऐसे में जब हम इन दोनों का एक साथ सेवन करते हैं तो इसके बेनिफीट कहीं जएदा हो जाते हैं बस ध्यान ये रहना है कि रात में सोने से पहले इसके सेवन करना होगा दूस्तों कैल्शियों प्रुक्ट्वीन और विटामिन से बरपूर जाता है जिसका सेवन करने से अनेमिया जैसे बिमारी को भी ठेक कर सकते हैं तो आई जानते हैं इसके फाइदों के बारे में सबसे पहला फाइदा ये स्केन के लिए बहुत फाइदे मन्द हैं खजोर में बरपूर मात्रा में अंटी उप्संस पाई जाते हैं जो अनेमिया को दूर करने के लिए आपको भरपूर मात्रा में आईरिक के जरूर पढ़ती है वही तूद में खजोर बिगोगर इसका सेवन के जाए तो हेमोगलोविन बढ़ता है जिससे अनेमिया की समस्या धीर धीर हो जाती है खजोर एक ऐसा खादय बदार्थ है जो ना सर करी के समय यूट्रस की संस्टिविटी को बढ़ाने का करती है आईरिवेद में खजूर का इस्तिमाल और शादिकर में किया जाता है खजूर और दूद का सेवन साथ में करने से प्रजणन खशंता विर्दी होती है रोजाना दो या तीन चुहारे दूद में पका कर आप उ खजूर में फाइवर के गुन पाई जाती है जिन लोगों को अपचे कबज की समस्दा है वो खजूर को दूद में उबाल कर पिये उनको इससे बहुत फायदा मिलेगा और कबज की समस्दे से शुटटार मिल जाएगा सर्दी खासी की समस्दे से परशान है तो गर्म साथ खजूर का सेवन करें खरजूर में गुलुकोज और फ्रक्टोज और स्क्रोज पाय जाता है जो इंस्टेंट एनर्जी देने में मदद करते हैं तो दोस्तों यह थे खजूर और दूद के फायदे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो से लाइक कीजिए और अग तक के लिए नुश्का धन्यवाद